नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 3rd of August 2022 and daily के Current Affairs के हमारे sources Assam Tribune and different other national dailies यहाँ पे फोकस करने वाला हूँ, जिसका pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में लगा दिया जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला यहाँ पे न्यूज़ देख लेते हैं। Assam Tribune से लिया गया है, इंटरनेशनल न्यूज़ है। New global alliance has been created जिससे किड्स के अमंग जो एड्स का डिजीज फैला हुआ है ना, उसको रोका जा सके बाय द ईयर 2030। इसको अनाउंस किया गया था ट्वेंटी फोर्थ इंटरनेशनल एड्स कॉन्फ्रेंस में। जैसे कि बोला गया दैट 2030 तक किड्स, that is बच्चों में एड्स के डिजीज को एंड, खत्म कर देना है। मतलब अभी देखो, अब क्या होता है ना, अभी भी बहुत सारे ऐसे बच्चों का एड्स है, राइट, बट उनको ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रही है प्रॉपरली। वही सब तो हम लोग डेटा आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि देखो बाई चांस अगर कभी पैंडेमिक रिलेटेड क्वेश्चन आया, मेंस में आता है ना एनालिसिस क्वेश्चंस, तो इस टाइप के क्वेश्चंस में आप यहां से फोल्डर पॉइंट उठा के डायरेक्टली लिख सकते हो। देखो अभी जो मैं बतलाने वाला हूं ना, इसमें दो चीज होंगी, एक तो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में भी इंपॉर्टेंट कुछ कुछ चीजें होंगे, एक मेंस पर्सपेक्टिव में। मेंस पर्सपेक्टिव में एनालिसिस होने वाला है और प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में जो हम लोग फैक्चुअल डेटा डिस्कस कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी अगर बात बोला जाए, ऐसा क्वेश्चन आ गया दैट बताओ भाई नया एक रिसेंटली ग्लोबल अलायंस बना था जिससे बच्चों के बच्चों में एड्स को खत्म कर जाने की बात की गई है, तो वो कब तक की गई है? 2022, 2025, 2027, 2030। सो आंसर will be 2030। समझ रहे हो बात? वैसे ही वैसे ही ये जो नया ग्लोबल अलायंस फॉर्म किया गया है, कौन-कौन इस ग्लोबल अलायंस में है? उसमें United Nation Programme of H I V AIDS, right, उसके बाद UNICEF, World Health Organization, civil society groups, government या फिर इंटरनेशनल पार्टनर्स, तो सब कोई को इंक्लूड यहां पर किया गया है। नाउ यूएनएड्स के रिपोर्ट के अगर मुताबिक देख लीजिएगा, कुछ कुछ डेटा है काफी ज्यादा हाईलाइटेड करने की बात की जा रही है। बोल रही है 52% ऑफ चाइल्ड जो है ना, जो कि एच आई वी से ग्रसित है, सिर्फ उन्हीं को लाइफ सेविंग ट्रीटमेंट मिल रहा है। मतलब बाकी 48% बच्चों जो है इनको लाइफ सेविंग ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है। कहीं ना कहीं एक वाइड हमें गैप में देखने को मिल रहा है in treatment coverage between child and adults, और इस गैप को कहीं ना कहीं फिलअप करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इनफैक्ट यूनिसेफ का रिपोर्ट तो यह बोलता है that maximum जो एड्स है ना बच्चों में, पता है किस रीजन में? सब सहारन अफ्रीका। अगर अफ्रीका देख लो तो देखो ये कुछ ऐसा अफ्रीका है, है ना। अब देखो ये वाला सहारा रीजन हुआ, अब ये वाला जो रीजन आती है ना, इन वाले रीजन्स को सब सहारन अफ्रीकन रीजन कहते हैं, समझ रहे हो। अब इस रीजन में 88% तो कंसंट्रेटेड बच्चों का एड्स इसी रीजन में है। देखो अब बच्चों का एड्स होता कैसे है? अगर पेरेंट्स का एड्स होगा तभी ना बच्चों में ट्रांसफर होगा। अच्छा अब पेरेंट्स का एड्स कैसे होगा?
अगर वो लोग you know ये कॉन्ट्रासेप्टिव्स नहीं यूज करते होंगे, राइट, तो इस टाइप के बहुत सारे एक्टिविटीज, अ, मतलब होने से तो अल्टीमेटली सरकार को यहाँ पे जड़ को फोकस करना चाहिए, रूट कॉज को फोकस करना चाहिए, मेक श्योर करना चाहिए दैट ये जो लोगों में जो अभी तक अवेयरनेस नहीं है उस अवेयरनेस को ज्यादा से ज्यादा फैलाया जा सके, समझ रहे हो? तो इससे बहुत कुछ चीजें हो सकती है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। पीआईबी का ये न्यूज है, गुजरात सेमीकंडक्टर पॉलिसी 22-27 के बारे में बात की गई है। इनफैक्ट गुजरात हमारे देश का एक पहला स्टेट बन गया है जिसने डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी, अ, लाया है। जीएस2 के इस टॉपिक से आप इसको आराम से रिलेट कर सकते हैं। और गुजरात गवर्नमेंट ने यह भी बोला है दैट हम डेवलप करेंगे एक स्पेशल सेमिकॉन सिटी। जैसे सिलिकॉन सिटी है ना, बैंगलोर को हम लोग बोलते हैं ना, तो सिलिकॉन सिटी वहां पे क्यों बोलते हैं? क्योंकि that is more और लेस, अ, आपका वेस्टर्न, that is USA का कॉन्सेप्ट है। यूएसए का सिलिकॉन सिटी का कॉन्सेप्ट इज इंडिया का सिलिकॉन सिटी वो है। बट यहां पे सेमिकॉन सिटी मतलब सेमीकंडक्टर, कंडक्टर पूरा नहीं लिखा हुआ है, सेमिकॉन सिंपल लिखा हुआ है, है ना। और ये पार्ट होने वाला है ढोलेरा स्पेशल इन्वेस्टमेंट रीजन का। इनफैक्ट गुजरात सेमीकंडक्टर पॉलिसी के अंडर गुजरात गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी हैवी सब्सिडीज। अगर सोचिए आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हो, आप इस सेक्टर में अपना इंडस्ट्री खोलना चाहते हो ना, तो गुजरात गवर्नमेंट से आप कांटेक्ट कीजिए, बोलिए that sir हम आपके यहाँ पे खोलेंगे, क्या आप हमको पावर में सब्सिडी दीजिएगा, क्या आप हमको वाटर में सब्सिडी दीजिएगा, क्या आप हमको लैंड टैरिफ में सब्सिडी दीजिएगा। तो गुजरात गवर्नमेंट बोलेगी जी हाँ आप एंटरप्रेन्योर हो तो मैं आपको ज़रूर से दूंगा, राइट, क्योंकि वही तो हमने पॉलिसी लाया है, है ना। तो अगेन ये मजाक की बात हो गई, बट हाँ एब्सोल्युटली गुजरात गवर्नमेंट यहाँ पे सब्सिडी प्रोवाइड करने वाली है, क्योंकि देखो अल्टीमेटली अगर आप इस टाइप के एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट नहीं करोगे तो आने वाले समय में आप कैसे इंश्योर करोगे दैट ये सेक्टर डेवलप हो, है ना। तो सेमीकंडक्टर सब्सटेंस क्या होता है? देखो ये एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिसका स्पेसिफिक इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज होता है। That is, अगर चाहे तो आप कंप्यूटर्स देख लीजिए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस देख लीजिए, गाड़ियां देख लीजिए, सब में सेमीकंडक्टर डिवाइसेस का जरूरत होता है, राइट। और इसके प्रॉपर्टीज ऐसे होते हैं ना that, uh, you know ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है अंडर सर्टेन कंडीशन, इस टाइप के प्रॉपर्टीज होते हैं। तो अगेन इस टाइप के चीजें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में लगाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। समझ पा रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो इसीलिए ये चीज न्यूज में भी था। Next, new e waste rules threaten कर रहा है जॉब को। जीएस थ्री के इन्वायरमेंट, अ, कंजर्वेशन से आप इस टॉपिक को रिलेट कर सकते हैं। ई वेस्ट, पहली बात तो ये बतला देता हूँ, ई वेस्ट पतला है, पता है ना आपको ई वेस्ट है क्या? देखो जैसे आप सोचो मोबाइल यूज कर लिया, आप उस मोबाइल को कोई खरीद नहीं रहा है, वेस्ट है, कुछ काम नहीं, आपने फेंक दिया।
अब आप आपने बैटरी यूज करते हो ना, आपको पता है बैटरी का कोई काम है नहीं, रिसाइकिल भी नहीं कर सकते हो आप, उसको फेंक देते हो आप, ठीक है। बहुत समय माउस है ना, बहुत समय you know छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस छोटे मोटे जो होते हैं, कोई काम का नहीं होता, फेंक देते हो। लैपटॉप का चार्जर कोई काम का अगर खत्म काम का हो गया तो आप फेंक देते हो उसको। लैपटॉप का बैटरी फेंक देते हो, कोई काम का नहीं होता, कोई खरीदने वाला ही नहीं होता है, है ना। तो उन टाइप के वेस्ट को हम लोग ई वेस्ट कहते हैं, ठीक है। जो क्या इलेक्ट्रॉनिक या फिर इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स के वेस्ट क्रिएट होते हैं उसको हम लोग ई वेस्ट कहते हैं। India third largest e waste generator है वर्ल्ड में आफ्टर चाइना एंड यूएसए। और ये कहां का रिपोर्ट है? Global e waste monitoring report है। अब आप खुद सोचिए, ये डेटा देखिएगा ध्यान से, ठीक है। इंडिया तीसरा लार्जेस्ट जनरेटर है ई वेस्ट का आफ्टर चाइना एंड यूएसए। और अभी जो नया ई वेस्ट पॉलिसी अपनाया गया ना, इसमें गवर्नमेंट ने कुछ नए फ्रेमवर्क्स लाए हैं जिससे रेगुलेट करने वाली है इस ई वेस्ट को, राइट। अब ये रेगुलेशन जो है ना इनफॉर्मल सेक्टर को बहुत अपसेट कर रहा है, और इनफॉर्मल सेक्टर को ये डर है दैट कहीं ना कहीं इस सेक्टर से जो लोग जुड़े हुए हैं उनका जॉब कहीं खतरे में ना पड़ जाए, राइट। अब आप खुद सोचिएगा, एक तो मैंने ये वाला डिस्कस किया, राइट, इनफॉर्मल सेक्टर बहुत ज्यादा इस सेक्टर में काम करती है ई वेस्ट को रिसाइकिल करने में। दूसरा मैंने ये डिस्कस किया दैट इंडिया तीसरा लार्जेस्ट ई वेस्ट जनरेटर है। आप इसको दिमाग में कहीं ना कहीं फिट करके रखिए, मैं आने वाले अभी जो पढ़ाऊंगा ऑलरेडी रिलेट करता रहूंगा, ठीक है। स्टेटस ई वेस्ट का अगर देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने बोला इंडिया थर्ड लार्जेस्ट जनरेटर है, 95% ऑफ ई वेस्ट जो है ना उसको जो रिसाइकिल किया जाता है उसको इनफॉर्मल सेक्टर के द्वारा ही किया जाता है, है ना। In fact under e waste management rule of 2016 ये मैंडेटरी है फॉर एनी ऑर्गेनाइजेशन that वो कंप्लाई करे एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 में सरकार ने एक पॉलिसी लाया था जिसको कहते हैं एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। मतलब फॉर एग्जांपल डेल कंपनी है, वो अपना लैपटॉप बेच रही है, ठीक है। अब डेल कंपनी को बोल दिया गया देखो भाई आपने लैपटॉप भेजा, ये आपका जिम्मेवारी है दैट आप उसको ई वेस्ट को कैसे रिसाइकिल करो, ठीक है। तो उसको कहते हैं एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर, मतलब जो प्रोड्यूसर है उसको एक्सटेंडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है दैट हाँ आप उसको जो जनरेट कर रहे हो आप उसको फिर से डिस्कार्नेट भी करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अब it is not possible for Dell company technically अगर देखोगे तो, ठीक है, ये इंटरनेशनल कंपनी है ना, तो ये लोग क्या करती है, ये लोग इस काम को आउटसोर्स कर देती थी, है ना। और ये आउटसोर्स किसको कहती थी? प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अब सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अंडर 74 प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशंस ऐसे इनरोल्ड है जो क्या ये काम करती है, जो क्या कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे डिफरेंट जो कंपनीज है उससे ये कॉन्ट्रैक्ट्स लेकर यह काम करती है, ठीक है। अब मई में ही इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने ड्राफ्ट नोटिफिकेशन लाया जहां पर बोला दैट देखो भाई, ये जो प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशंस है इससे we are doing away with और डिसमेंटलर से, ठीक है। इनफैक्ट हम लोग ऑथोराइज्ड रिसाइकलर्स चाहते हैं। अब ऑथोराइज्ड रिसाइकलर्स मतलब वही लोचा हो जाएगा, एकदम सरकार से ऑथोराइजेशन लेना पड़ेगा, बहुत you know झमेला है, कुछ कुछ क्राइटेरियाज होते हैं उसको फुलफिल करना पड़ेगा तभी आप ऑथोराइज्ड हो सकते हो। और जो भी ऑथोराइज्ड रिसाइकलर्स होते हैं ना, वहाँ पे जो भी काम करते हैं वो लोग यूजुअली परमानेंट बेसिस पे ही काम करते हैं, वो लोग तो फॉर्मल सेक्टर एम्प्लॉइज हो जाते हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो अब आप खुद सोचो, इतना जो मेजर चंक ऑफ मार्केट है जिसको बोला क्या है ना, 95% से भी ज़्यादा इनफॉर्मल सेक्टर्स इसको रिसाइकल करती है, वहीं से अगर आप हटाकर अचानक से फॉर्मल सेक्टर में ले आना चाहते हो जो कि अब बहुत ज़्यादा एग्जिस्ट भी नहीं करती है, बहुत कम ही एग्जिस्ट करती है, तब इनका क्या होगा भाई, इनका जॉब का क्या होगा, ये कहाँ जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए ऑब्जेक्शन अगेंस्ट द मूव जताया जा रहा है by some of the informal sector people, क्योंकि उनको डर लग रहा है दैट हाँ हमारा जॉब लॉस हो जाएगा। एंड सोचो इनफॉर्मल सेक्टर ही हो, सोचो आप, आप ही ने ये कंपनी सेटअप किया होगा इनफॉर्मल सेक्टर का, ठीक है, एबीसी कबाड़ी वाला है ना, तो आपने इन्वेस्टमेंट लगाया है ना जी इसके ऊपर। सो फॉर एग्जांपल आपने 20 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट लगाया, तो आपका 20 लाख का क्या होगा? अचानक से अगर सरकार बोल रही है दैट नहीं भाई हम तो इसको ऑथराइज्ड डीलर्स को दे रहे हैं, तब तो आपका ये 20 लाख रुपए डूब गया ना, या फिर आपको बेचना पड़ेगा, डिस्ट्रेस्ड सेल करना पड़ेगा at a very cheaper cost. समझ रहे हो बात? तो ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। एनीवेज नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इंडियन एक्सप्रेस का ये न्यूज है रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम के बारे में, जिसको लॉन्च किया गया है डिस्कॉम्स के रिलेटेड। नाउ डिस्कॉम्स डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज होती है ना, उनको ही डिस्कॉम्स बोलते हैं, ठीक है। और ये जो रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम है इसको उन्हीं के लिए लॉन्च किया गया है, जिसका एम मेन यही है दैट डिस्कॉम्स की जो फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी है उसको प्रॉपर ट्रैक में लाया जाए और इनके ऑपरेशनल एफिशिएंसीज को भी बढ़ाया जा सके। क्योंकि देखो अभी कुछ कुछ ना प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट करती है, जैसे डिस्कॉम्स के बारे में अगर देख लीजिएगा, ये जो एक रीजन से दूसरे रीजन में इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफर करते हैं ना, तो बहुत समय क्या होता है ना, जाते जाते ही इलेक्ट्रिसिटी बीच में भी लॉस्ट कुछ कुछ हो जाता है, तो वो लॉस अराउंड 12 से 15% का होता है, उसको घटाना है। फाइनेंशियल डेफिसिट में वो लोग चलते हैं तो उसको फाइनेंशियल डेफिसिट को पूरा करना है, है ना, और मेक श्योर करना पड़ेगा स्मार्ट मीटर्स का कंपलसरी इंस्टॉलेशंस किया जाए। And now this is done by the financial assistance for modernization of distribution infrastructure, that is smart prepaid meters लगाए जाने वाले की यहाँ पर बात की जा रही है। नाउ टाइमलाइन अगर देखोगे तो इस रीजन से इस रीजन इसका टाइमलाइन है। नोडल एजेंसी की अगर बात करें तो under the ministry of power, rural electrification corporation and power finance corporation, मतलब ये नो, इसका नोडल मिनिस्ट्री है। एलिजिबिलिटी जो है हर एक स्टेट ओन्ड डिस्कॉम्स इसके अंडर एलिजिबल है, है ना। Other programs to be taken under it are, दो दो काइंड ऑफ प्रोग्राम है जो क्या पार्ट ए पार्ट बी में कैटेगराइजेशन किया गया है। पार्ट ए में प्रीपेड स्मार्ट मीटर लगाने की बात की जा रही है, एग्रीकल्चर फीडर्स का सोलराइजेशन करने की बात की जा रही है, जो भी फीडर्स है उसको सेग्रीगेट करने की बात की जा रही है। That is, सोचो घर उस इस फी, एक फीडर से आपको घर में इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल कर रहे हैं और एक फीडर से आप you know खेतों में इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसको अलग अलग करने की बात की जा रही है। पार्ट बी में ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग की बात की जा रही है। कुछ कुछ अम्ब्रेला प्रोग्राम्स है इसके अंडर, जैसे you know आप ले लो integrated power development scheme, Deendayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana, प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना जिसको हम लोग सौभाग्य योजना के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा एक्सट्रीमली मतलब लाइक आपको एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ेगा, राइट, छोड़िएगा कुछ भी नहीं। टाइम्स ऑफ इंडिया से नेक्स्ट न्यूज़ लिया गया regarding digital district legal service authority के बारे में बात की गई है। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ इसको एस्टेब्लिश की जाती है डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में, जिससे वहाँ के पुअर पीपल या फिर नीडी पीपल को फ्री लीगल एड प्रोवाइड करवाया जा सके, ऑर्गेनाइज करवाया जा सके लोक अदालत और लीगल लिटरेसी को प्रमोट किया जा सके। जी एस टू के इस टॉपिक से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। अच्छा, ये जो स्टैब्लिश किया जाता है ना दोस्तों, ये भी स्टैब्लिश किया जाता है under the legal service authorities act of 1987। District legal service authority को कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है इन एवरी डिस्ट्रिक्ट, जिससे इंप्लीमेंट किया जा सके लीगल एड प्रोग्राम्स और schemes in the districts. In fact कहा जाता है that around 676 district legal service authorities है इंडिया में, जिसको हेड किया जाता है बाई डिस्ट्रिक्ट जज, जो क्या एक्ट भी करते हैं एज अ चेयरमैन। Now जैसे कि मैंने बोला लीगल सर्विस इंस्टीट्यूशन है, और ऐसे लीगल सर्विस इंस्टीट्यूशन मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल के तरह और भी बहुत ज़्यादा है। नेशनल लेवल में नालसा एग्जिस्ट करती है, स्टेट लेवल में सालसा एग्जिस्ट करती है, वैसे ही तालुका लेवल में जो है तालुका या फिर सब डिवीजन लेवल वाली भी you know legal service authorities exist करती है, right. Government has combined all the access to justice programme under Disha scheme. एक स्कीम है दिशा स्कीम, जिसके अंडर सरकार ने ओवरऑल जितने जस्टिस प्रोग्राम है ना उसको एक ही जगह कंपाइल किया। ना दिशा स्कीम के बारे में देखो, इसके चार सब पार्ट्स हैं। एक है टेली लॉ, एक है न्याय बंधु जो क्या प्रोबोनो लीगल सर्विस है। प्रोबोनो प्रोबोनो मतलब से फॉर एग्जांपल मैं अगर एडवोकेट हूँ ना तो मैं आपको फ्री का सर्विस प्रोवाइड करूंगा, राइट, जो क्या अगेन फ्री का कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करता।
<laughs> न्याय मित्र, राइट, और digital literacy and legal awareness, इसके बारे में तो मुझे बोलना नहीं पड़ेगा ऑफ कोर्स। इससे क्या होता है ना that vulnerable sections of societies, for example S C S Ts, गरीब लोग, राइट, जिनको पढ़े लिखे नहीं होते हैं, तो उनको उनके लीगल राइट्स, उनके इंटाइटलमेंट्स के बारे में प्रॉपरली अवेयर होता है, तो वो प्रोग्राम एक चलाया जाता है। एक है न्याय मित्र जो कि फैसिलिटेट करता है district judiciary for assisting reduction in pendency cases, है ना, और ये किसके द्वारा किया जाता है? ऑफकोर्स हेल्प लिया जाता है न्याय मित्र का। न्याय बंधु, न्याय बंधु जो है, जैसे कि मैंने बोला दैट ये फिर से सरकार लाना चाहती है culture of pro bono activities, जिसके तहत अगर कोई लॉयर है वो फ्री का सर्विसेज प्रोवाइड करे, है ना। और ये इसका ड्रीम तो डिस्टेंस ड्रीम होने वाला है, क्योंकि देखो नाम का फ्री होने वाला है, ठीक है, मैं बोलूँगा नाम का, क्योंकि I have experienced it in my personal life also. Again अगर आप में से कोई एडवोकेट हो then I absolutely respect this profession, but yeah I have seen sometimes what happens is, you know, बोल तो देंगे हाँ चलो ठीक है, but eventually when you will come there ना, then they will say that okay okay हाँ इसमें तो ऐसा ऐसा खर्चा आएगा, इसमें ऐसा ऐसा खर्चा आएगा, वैसा ऐसा खर्चा आएगा, समझ लो। तो वही चीज़ समझने की बात करो। Anyways next is tele law. Tele law एक ई इंटरफेस प्लेटफॉर्म है जिसका एम यही है दैट लोगों को कैसे एम्पावर किया जा सके, उनको प्री लिटिगेशन एडवाइस दिया जा सके, है ना, जिससे राइटफुली वो क्लेम कर सके उनके इंटाइटलमेंट्स प्रॉपरली। और इससे हेल्प किसको होगा? मेन जो हेल्प हो ना वो बेनिफिशियरी सेक्शंस होंगे, जिसमें पुअर सेक्शंस के लोग आते हैं, मार्जिनलाइज सेक्शंस के लोग आते हैं, ठीक है। और इस टाइप के जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी कहाँ से? कॉमन सर्विस सेंटर्स से प्रोवाइड करवाई जाएंगी, ठीक है, with the help of video conferencing और टेलीफोनिक फैसिलिटीज एज वेल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, टाइम्स ऑफ इंडिया का ये न्यूज़ है regarding e technology in the aid of farmer. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं ये पांच स्टार लगा दूंगा इसमें, ठीक है, क्योंकि सिलेबस में आपका क्लियरली ये मेंशन है जी एस थ्री में, तो आप मेक श्योर कीजिएगा अच्छे से पढ़ना है इसको आपको। Sowing of A I seed for intelligent farming, वैसे इसके एस्पेक्ट और भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, बट हाँ रिसेंटली फिर से न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि नीति आयोग के अनुसार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पता है एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज़्यादा प्रमोशन है, मतलब you know future है। इनफैक्ट कहा जा रहा है 2035 तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अगर इस्तेमाल करें तो हमारा इकोनॉमी एक ट्रिलियन डॉलर से भी आगे बढ़ सकता है, और ये एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर हम इस्तेमाल करें। ना सवाल होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एग्रीकल्चर सेक्टर में कैसे इस्तेमाल होगा? देखो बहुत ज़्यादा है, आप खुद सोचो ना, जैसे मैंने बोला था ना दैट हाँ आप ड्रोन से ही सब कुछ एक्टिविटीज माप रहे हो, राइट, आप प्रेडिक्शन कर रहे हो दैट हाँ उस दिन मतलब आ, आ, होता नहीं है that mathematical modelling के थ्रू प्रेडिक्शन किया जा सकता है दैट ऐसा अगर क्लाइमेट रहे तो किस टाइप का you know future probability हो सकता है ऑफ the production, तो वो आपको डेटा पहले ही मिल जाएगा, राइट। प्रिसीजन फार्मिंग किया जा सकता है by determining whether the pesticides and weedicides should be used by detecting and targeting weeds और नॉट। तो इससे क्या होना, हम पता रहेगा दैट हाँ किस टाइप के you know pesticides, किस टाइप के वीडिसाइड्स यूज करना चाहिए। इससे प्रिसीजन फार्मिंग प्रमोट किया जा सकता है, है ना। रोबोट्स, आर्टिफिशियल सिस्टम का इस्तेमाल कर सकता है to find out that what kind of climate is existing there and on the basis of that climate किस टाइप के you know yield ultimately हमें मिल सकते हैं। बट देखो ऐसी बात तो हम लोग खाली हाँ ऊपर ऊपर से जरूर बोल देते हैं, हाँ चलो भाई एयर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करेंगे, you know various various machines use करेंगे, ड्रोन्स यूज करेंगे, ये फलाना डिकना सब कुछ यूज करेंगे। बट उसके एक नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी होते हैं जिसको हमें समझना पड़ेगा। और वो नेगेटिव एस्पेक्ट क्या है, या फिर आप लूप होल बोल सकते हो। एक तो प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, लोगों को पता ही नहीं है इसके नो how के बारे में प्रॉपरली, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एप्लीकेशन एग्रीकल्चर के बारे में बहुत ज्यादा अवेयरनेस की कमी है। मेन अवेयरनेस किस, देखो मेन स्टेक होल्डर खेतीबाड़ी में कौन होता है? किसान, राइट। तो किसान को ही अल्टीमेटली अगर प्रॉपर अवेयरनेस नहीं है तो वो कैसे इंप्लीमेंट करेगा भाई? फ्रेगमेंटेशन ऑफ लैंड बहुत ज्यादा हो रहा है and it could also prove to be a hurdle for large scale implementation of new technologies. Next, government's own gig worker. देखो अभी रिसेंटली अग्निपथ स्कीम था ना, बहुत ज्यादा ह्यू एंड क्राई हुआ ना अग्निपथ स्कीम को लेकर। अब एक एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू लाया गया था जिसमें बोला गया दैट अब तो सरकार भी गिग वर्कर के प्लेटफॉर्म में चल रही है। Now gig workers होते कौन है? जैसे आपने देखा है स्विगी जोमैटो वाले, वो लोग क्या होता है ना दैट वो लोग अगर काम करेंगे तभी उन्हें पैसा मिलेगा, नहीं काम करेंगे तो नहीं पैसा मिलेगा। So that is a gig economy, है ना। अब अग्निपथ स्कीम के under Agnipath scheme has highlighted the approach of the government to outsource to the temporary worker. और ध्यान दीजिएगा, ये GS3 के एम्प्लॉयमेंट टॉपिक से तो आप रिलेट कर ही सकते हो, ये पूरा एज एन एनालिसिस आप प्रेजेंट कर ही सकते हो, इसके रिलेटेड बहुत सारे फोडर पॉइंट्स। और अभी जो मैं डिस्कस करने वाला हूं ना, ये डेटाज आपको मिलने वाला है। देखो ये सोर्स कौन है डेटा का, बहुत ज्यादा ऑथेंटिक, नीति आयोग। नीति आयोग बोलती है दैट गिग वर्कर्स की अगर देख लोगे तो 47% गिग वर्कर्स जो है ना वो मीडियम स्किल्ड जॉब में है, 22% के अराउंड हाई स्किल्ड जॉब में है, 31% के अराउंड लो स्किल्ड जॉब में है। समझ रहे हो बात? नाउ गिग वर्कफोर्स अगर इंडिया में बात करें तो देखो अलग-अलग सेक्टर में अलग-अलग है, जैसे रिटेल, ट्रेड एंड सेल्स में, राइट, सबसे ज़्यादा है, ट्रांसपोर्टेशन में उसके बाद है, फाइनेंस एंड इंश्योरेंस में उसके बाद है, मैन्युफैक्चरिंग में उसके बाद है, एजुकेशन में रिस्पेक्टिवली कम है गिग वर्कर्स। तो यह गिग वर्कर का प्रेजेंट स्टेटस है। नेक्स्ट, पीआईबी से ये न्यूज़ लिया गया रिगार्डिंग प्राइवेट प्लेयर्स जो क्या ड्रोन का इस्तेमाल आराम से करते सकते हैं। नाउ आपको पता होना चाहिए दैट, uh, कुछ ड्रोन रूल्स लाए गए थे 2021 को, राइट। उसी के बारे में थोड़ा हम लोग अच्छे से पढ़ते हैं। अभी गवर्नमेंट क्या बोल रही है दैट देखो ड्रोन प्रोवाइडर्स अगर चाहे तो वो वैक्सीन्स की प्रॉपर डिलीवरी या फिर ऑयल पाइपलाइंस का inspection, power transmission lines, agricultural spraying, तो ये अगर चाहे ना तो प्राइवेट प्लेयर्स आराम से कर सकते हैं। 2021 में गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया था प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, जिसके तहत सरकार चाह रही थी that drone का जो मैन्युफैक्चरिंग हो वो बहुत ज़्यादा बढ़े, प्राइवेट सेक्टर में इसमें आए। इनफैक्ट आपको पता होना चाहिए रिसेंटली सरकार ने ड्रोन का जो इंपोर्ट है वो बाहर से बंद कर दिया था, है ना, एक्सेप्ट फ्यू, जैसे, अ, अगर डिफेंस सेक्टर को चाहिए तो वो अलग बात है, है ना, बट अगेन हमारे देश में ही ड्रोन्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने की बात की जाने वाली है। क्यों? क्योंकि अभी देखो ड्रोन्स एक ऐसा स्ट्रैटेजिक हथियार है ना, आपको शायद पता भी नहीं है। अभी जो रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है, पता है, उसमें रशिया की हालत टाइट हुई पड़ी है, आपको एक्चुअली पता होना चाहिए। और ये टाइट कैसे पड़ी है? यूक्रेन जो है ना यूएसए का ड्रोन्स इस्तेमाल कर रहा है, यूएसए का ड्रोन्स इस्तेमाल करके चुन चुन के रशियन आर्मीज को मारा जा रहा है यूक्रेनियन सॉइल में। समझ लो बात? तो ड्रोन्स का इस्तेमाल आने वाले समय में बहुत ज्यादा तगड़ा होने वाला है, इसीलिए सरकार ने क्लियरली बोल दिया है तो देखो भाई हम लोग बाहर से इंपोर्ट नहीं करेंगे, क्योंकि अभी इंपोर्ट भी जो भी कर रहे थे ना, पता है सारा चाइना से कर रहे थे मैक्सिमम। तो इनडायरेक्टली चाइना के मार्केट को भी हम लोगों ने मार, मात दिया है यहाँ पर, ठीक है, दैट नहीं भाई हमें तुम्हारा नहीं चाहिए, हम लोग जो भी प्रोड्यूस करेंगे अपने देश में ही वो वाला प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है ना। की एस्पेक्ट्स अगर देख लीजिएगा regulatory framework under the drones rule, तो उसमें यह बोला गया है दैट देखो जो भी ड्रोन्स रहेंगे ना उनके एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होना चाहिए। जैसे आपका मोबाइल का एक अलग सा नंबर होना, I M E I code होता है ना, है ना, आपका गाड़ी का, बाइक का एक अलग सा नंबर होता है, नंबर प्लेट, कार का अलग से नंबर प्लेट होता है। तो ये ड्रोन भी तो कोई कमी थोड़ा ना है भाई, इससे का, इससे कुछ भी बहुत तगड़ा चीज़ हो सकता है, कुछ भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हाँ, इसीलिए बोला गया हाँ रजिस्ट्रेशन हमें करना पड़ेगा ड्रोन्स का भी, हर एक ड्रोन्स एक्सेप्ट वैसे ड्रोन्स जो कि रिसर्च और डेवलपमेंट या फिर टेस्टिंग पर्पसेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको छोड़कर बाकी जितने भी ड्रोन्स हैं ना उनका एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर होना चाहिए पड़ेगा। सेग्रीगेट कर दिया गया है इंटायर एयर स्पेस को इनटू रेड, येलो और ग्रीन जोन्स, जिसमें रेड और येलो जोन्स ऐसे जोन्स होने वाले हैं जिसमें अगर आप ड्रोन्स उड़ाइएगा तो आपको अप्रूव लेना पड़ेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का and the concerned air traffic control authority का। बट वहीं पर अगर आपको ग्रीन जोन में उड़ाना है ना तो यहाँ पे बिंदास उड़ा सकते हैं, कोई भी अप्रूवल किसी का भी नहीं चाहिए, ठीक है। Empowering states and union territories government. Now state government और यूनियन टेरिटरीज के एडमिनिस्ट्रेशन और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को इतना ज्यादा तो इंपावर बिल्कुल कर दिया गया है दैट वो अगर चाहे ना तो कोई भी जोन को टेम्पररी बेसिस पे रेड जोन घोषित कर सकती है फॉर अ स्पेसिफाइड पीरियड। तो ये उनको थोड़ी आज़ादी दी गई है। होता है ना बहुत समय, सोचो एक ऐसा जोन है जहां पे you know, uh, प्रधानमंत्री या फिर कोई रीजन के चीफ मिनिस्टर आने वाला है, रैली होने वाला है, तो अचानक से उस रीजन को रेड जोन घोषित कर दिया जाएगा दो तीन या फिर चार पांच दिनों के लिए। समझ रहे हो बात? तो इस टाइप से आपको समझना पड़ेगा चीजों। नेसेसरी टाइप सर्टिफिकेशन ना ड्रोन्स में का बिल्कुल जरूरी है दैट एक नेसेसरी आपके पास टाइप सर्टिफिकेशन इंश्योर्ड होना चाहिए, और ये इशू किया जाएगा by DGCA, that is digital directorate general of civil aviation. But ध्यान दीजिएगा, अगर नैनो ड्रोन्स हो ना, नैनो ड्रोन्स मतलब वैसे ड्रोन जो कि 250 ग्राम से भी छोटे वेट के होते हैं, उनके लिए कोई भी सर्टिफिकेशन की यहाँ पे जरूरत नहीं है। या फिर वैसे ड्रोन्स जिसको आपको रिसर्च या फिर रिक्रिएशन पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हो, तो उसके लिए भी कोई भी टाइप सर्टिफिकेशन की जरूरत आपको नहीं है। इनफैक्ट ड्रोन रूल्स 2021 के अंडर एक रूल 17 है जिसके तहत कुछ कुछ प्रोविजंस लेट डाउन किया गया है। दैट बोला गया है दैट अगर सोचो आपका ड्रोन है तो आपके पास एक यूआईएन नंबर होगा, राइट now आप जैसे बाइक बेचते हो तो बाइक को किसी दूसरे के नाम पे ट्रांसफर करते हो ना, वैसे ही अगर आप इसको ड्रोन को भी सेल या फिर लीज कर रहे हो या फिर गिफ्ट कर रहे हो या फिर कोई भी प्रोविजन से दूसरे लोगों को दे रहे हो, तो आपको मेक श्योर करना पड़ेगा दैट फिर से डिटेल्स को प्रॉपरली सरकार में अपडेट किया जा सके, ठीक है। अदरवाइज अगर इस ड्रोन से कोई अगर गलत हरकत होता है तो आप ही को पकड़ा जाएगा, लेकिन <laughs> समझ रहे हो। Next, punishment for violation, that is drone operations that violate the provisions of Drone Rule 2021 are punishable under Rule 49 of the Drones Rule. समझ रहे हो, मतलब रूल्स जो बने हुए हैं ना ड्रोन्स रूल 21 के, तो उसके अगर आपने कोई भी प्रोविजंस को वायलेट किया तो you will be punishable under the law जो क्या प्रेजेंटली फोर्स में है। नेक्स्ट द हिंदू का ये न्यूज है रिगार्डिंग केरला जो कि अपोज कर रही है mines and minerals development and regulation act को। क्यों? क्योंकि केरला गवर्नमेंट बोल रही है तो देखो भाई, ये अगर आपने जो अमेंडमेंट्स ला रहे हो mines and minerals development act में, तो इससे जो है स्टेट की ऑटोनॉमी हार्म हो रही है, ब्रीच हो रही है। इनफैक्ट क्लियरली देखो यहाँ पे क्लियरली लिखा भी हुआ है साफ साफ शब्दों में, केरला ने बोला है that amendment जो लाया जा रहा है उससे ब्रीच हो जाएगा स्टेट राइट्स, क्योंकि मिनरल्स जो है वो आता है under the purview of states, और सेंटर चाहती है that centre जो एटॉमिक मिनरल्स पे ऑक्शनिंग का जो दारोमदार मतलब वो खुद पे लेना चाहती है, ठीक है। अब स्टेट गवर्नमेंट्स जो है ये they are the owner of mines and minerals, जो क्या उनके टेरिटरी के अंडर लोकेटेड है, और list 2 of entry entry 23 of list 2 अगर देख लीजिएगा तो वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है of the state under the article 246(3), जिसके आधार पर इस आर्टिकल के अंडर स्टेट असेंबली अगर चाहे तो वहां पर जो जो मिनरल्स मिलती है ना उस स्टेट स्टेट में, उसके रिलेटेड कुछ कुछ कानून भी बना सकती है। बट ध्यान दीजिएगा आर्टिकल 246(3 के अंडर क्या है, इस टाइप के आर्टिकल्स बहुत समय पूछे भी जाते हैं, इसलिए लेट्स डिस्कस इट अब फॉर अ वाइल।
कोई भी स्टेट का लेजिस्लेटर अगर चाहे तो एक्सक्लूसिवली पावर है उनको दैट वो कोई भी कानून बना सकती है फॉर द स्टेट और any part thereof with respect to any of the matter enumerated in list 2 of 7 schedule. अब इससे एक जो चीज, अ, लॉस हो सकता है केरला गवर्नमेंट को, वो है मोनाज-, अ, मोनाजाइट के ऊपर। नाउ मोनाजाइट ये क्या है? ये एक बीच सैंड मिन-, अ, मिनरल है जो क्या बोला जाता है दैट ये रेयर अर्थ मेटल भी कंटेन करता है, जैसे लैंथेनम, सीरियम, राइट, उसके बाद फ्रेसोइडिमियम, नियोडिमियम, ठीक है। तो बेसिकली देखो, माफ करना प्रोनाउंसिएशन के लिए, एनीवेज आपको पता होना चाहिए that the contain rare earth metal. Rare earth metal अगर देख लीजिएगा तो ये कुछ कुछ ऐसे रेयर नाम से ही क्या पता चल रहा है दैट अर्थ में बहुत रेयर जगह में ये मिलते हैं, है ना। तो आप खुद सोचिए उसके, उसमें अगर स्टेट का राइट अगर आप छीन लेते हो तो स्टेट तो you know कहीं ना कहीं आवाज तो उठाएगी। इनफैक्ट ये थोरियम भी कंटेन करते हैं विच आर प्रिस्क्राइब्ड सब्सटेंस, है ना, and the list of which are revised in the 2006 under the Atomic Energy Act of 1962। ये देखो, ये वाला मोनाजाइट, ये एक translucent and one of the most resistant mineral है वेदरिंग से, एंड ये एक रेडियो एक्टिव एटॉमिक मिनरल भी इसको बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इससे हम लोग थोरियम भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। और इसका जो मेजर हमें, अ, केरला के कोस्ट के अलॉन्ग मिलता है, ये वाला रीजन में, देख रहे हो कोस्टल रीजन में मैक्सिमम हमें मिलता है ये मोनाजाइट, समझ रहे हो बात। तो ये ज़्यादा न्यूज़ में है। नेक्स्ट, मिलिट्री एक्सरसाइज अल नागा के बारे में बोला जा रहा है। एक्चुअली इंडिया ओमन के बीच में army exercise, air force exercise, naval exercise क्या क्या होती है। अल नागा, eastern bridge air force exercise है। वैसे ही नवल अगर देख लीजिएगा, ये इसको हम लोग कहते हैं नसीम अल बहर। रिसेंटली और भी जो 2022 में होने वाली है, एक है एक्सरसाइज विनबैक्स। विनबैक्स जो है ना, इंडिया का वियतनाम के साथ होने वाला है, right. Now it is design to enable and train the officers of Vietnam, जिससे वियतनाम भी अपने फोर्सेस को भेज सके यूनाइटेड नेशंस का पीस कीपिंग ऑपरेशंस के लिए, समझ रहे हो बात। तो ये है मिलिट्री एक्सरसाइज जो क्या इन दोनों देशों के बीच में हुई है, ठीक है। अब आ जाता है दोस्तों कुछ कुछ एमसीक्यूज में। पहले बात तो कल कल जो एमसीक्यूज पूछा गया था ना, पहले तो वो पूछ लेते हैं आपसे। जैसे recently Paryushan Parv celebration was in news, it is related to which among the following religious denomination? Hindu, Sikh, Buddhist, Jainism. Of course बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन था, Jainism was answer. Next, natural resource accounting relates to which among the following? Environment and accounting. ये चार ऑप्शन थे जिसमें पहला वाला was the correct answer, right. So correct sequence था डी ए, जिसमें D A D A D A D A D A D A सबने ही सही दिया, वेरी गुड। चलो अब आज का क्वेश्चन हम लोग देते हैं और मैं चाहता हूं आप सभी लोग इसका आंसर दीजिए with reference to drone rules 2021। Consider the following statement. पहला स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ना। No type certification is required in case of nano drones up to 250 grams. However, model drones made for research and recreation purpose need type certification. दूसरा, no approval is required for the operations of drones in green zone. आपको बतलाना इनमें से करेक्ट कौन सा नहीं है। 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 not 2. Next, revamped distribution sector scheme RDSS is related to which among the following? Fertilizer subsidy, power sector, national highways या फिर national waterways and inland waterways. Next, military exercise Naseem Al Bahr is practiced with which among the following countries? माफ कीजिएगा, इसके चार ऑप्शंस है। एक है सऊदी अरेबिया, दूसरा है यूएई, तीसरा है ईरान या फिर चौथा है ओमन। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से लिखिएगा। We will be waiting for your answer to come up. This was all about the discussion for today's class. We will be meeting in next class. Till then, bye bye, take care and thank you guys, thank you for listening to the whole video. Thank you very much.